हलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू में चैनल राइज इंग्रिस कॉर्णा, आज हम लोग एक नया चैप्टर लेकर आपके साब में उपस्तित हुए हैं, इसमें ब्रामर से आज हम लोग टेंस पढ़ने वाले हैं, टेंस को इंग्लिस में इंग्लिस के लिए बैकबून कहा गया हैं, बैकबून का मतलब रिड की हड़ी होती है, और बैकबून अगर आपका स्ट्रेट है, मजबूत है, तो आप सीधे रहेंगे, जुकेंगे नहीं, अपिडेंस आपका बढ़ा रहेगा, उसी प्रकार अगर इंग्लिस में टेंस में आपका कंसर्प्ट मजबूत है, तो आप इंग्लिश में confidently speak भी कर सकते हैं, और written work भी कर सकते हैं, इसलिए grammar का concept अच्छी तरह से होना बहुत ज़रूरी है, अब यू तो नीचे के class से ही grammar पढ़ाय जाता है, टेंस पढ़ाय जाता है, लेकिन अक्सर ये देखा गया है, कि class 10 या 11 में आते आते, concept उसका tense का ठीक से नहीं बन पाता है, तो यही प्रयास मेरा है, कि आपके लिए मैं tense के वार लेकर आऊं, और बहुत ही आसान तरीके से, example के साथ आपको मैं tense सम्झाने का प्रयास करूं, और इसलिए हो सकता है कि ये दो-तीन पार्ट में हमें करना पड़े, क्योंकि थोड़ा सा लंबा होगा, पोड़ा भीमा, slow हम लोग चलेंगे, तो लेट स्टार्ट, टेंस में सबसे पहले, हम लोग ये जानने की कोशिश करते है, कि what is tense, what is a tense, tense का डिप्यान, डिफाइन करने की कोशिश करते है, जिससे कि हमको समझ में आए, The term tense is the form of a verb, which shows the time at which an action took place, जो बताता है कि काम किस समय समाप्प्र, या घटना किस समय घटित है, So, it shows two things, इसलिए ये दो चीजे बताते हैं, the time of the action, और दूसरा, state expressed by the verb, Time of the action का मतलब काम करने का समय, और state expressed by the verb का मतलब हो गया कि, भर्व की स्थिति क्या है, तीन example से हम लोग इसको समझने की कोशिश करते है, इसमें तीनों में आप देखो, भर्व जो है वो underline किया हुआ है, ये underline जो word है, ये भर्व है, तब भर्व सबसे पहले गोज को समझ लेते हैं, Goze indicates the present tense and refers to the present. Goze verb present tense को refer करता है और समय इसको refer कर रहा है तो present को, बरतमान को. The verb went indicating the past tense गरतमान को. इसी तरह से went पास tense को indicate कर रहा है and refers to the past tense. ठीक है? Past time को refer करता है. तो टेंस के साथ साथ समय भी हम लोग देख रहे हैं। दभाव विल गो, डिनोट्स दफ्यूचर टेंस, विल गो फ्यूचर टेंस को बता रहा है। और फ्यूचर टाइम को बता रहे हैं। तो आप दो चीज नोट कर रहे हो, एक टेंस और दूसरा जो है टाइम। तो नेक्स स्लाइड में हम लोग यह देखने की कोशिश करते हैं कि वाइद तरम टेंस, वी अंडर्स्टाइड देखने की कोशिश करते हैं कि अब हम लोग दो चीज बढ़िया से समझेंगे, तेंस टरम से क्या समझते हैं, तो यह actually है क्या, it is the correspondence between the form of the verb, form of the verb का मतलब verb का जो पांच form होता है, भी 1, भी 2, भी 3, भी 4 और भी 5, इसको हम लोग verb form कहते हैं, इसके साथ concept of the time, time का जो concept है, यह दोनों को जो correspondent कर दिये, that is what we call tense, अब हम लोग यह बहुत ही important question पर आते हैं, are time and tense are the same thing, क्या time and tense जो है वो एकी चीज है, no, time and tense are not the same thing, time and tense एक चीज नहीं है, though they are different, time is a universal concept, time एक universal concept है, मतलब एक शारव भॉम भारणा है, जो सभी जगा सेम होता है, it has three divisions, इसके तीन पार्ट है, present, past and future, मुट सब जानते हैं कि tense के तीन पार्ट होते हैं, present, past and future, but the time is related to the verb only, लेकिन time की जहां तक बात है, यह भॉम से related है, and it is not necessary that if the verb is in the present tense, it will show only the present time, और time से मतलब यह हुआ कि अगर भर्ब present tense में है, तो यह जरूरी नहीं है कि यह समय भी present का ही होगा, यह जरूरी नहीं है, tense present का है, लेकिन समय जो है, time जो है, वो present का होगा ऐसा जरूरी नहीं है। Similarly, it is not necessary that if the verb is in the past tense, it will show the past time, उसी प्रकार अगर भर्ब past tense में है, past tense में अगर है, तो यह जरूरी नहीं है कि भर्ब जो है, वो past time को दर्स आएगा, हो सकता है यह दूसरे समय future वगरा को भी दर्स आ सकता है, so that's the difference between time and tense, ठीक है? अब हम लोग इसको example से समझते है, the meeting takes place on Monday, यह जो present tense में है, लेकिन इसका overall meaning जो निकलता है, वो present time को नहीं होता है, the meeting takes place on Monday, meeting कम होने वाली है, तो Monday को होने वाली है, अरे, this Monday refers to the future time, यह Monday future time को refer कर रहा है, तो यहाँ दो चीज आपको clear हो गया, कि meeting takes place जो है, वो present tense में है, लेकिन यह घटना जो घटने वाली है, यह बरतमान समय में नहीं, इसका tense का time क्या हो गया, यह future हो गया, और future कहाँ से रेफर हो रहा है, Monday शो, ठीक है? तो here future time is Monday, next example में हम लोग आते हैं, रितेश is about to come, second example, रितेश is about to come, यह इस एक भव है, इस से मतलब है कि आप पता चल गया आपको कि यह present tense में है, लेकिन about to come जो expression है, यह expression future का reference दे रहा है, तो यहाँ भी clear हो गया कि इस भव प्रेजेंटेंस में जरूर है, लेकिन इस कार्जिका जो समय है, time, वो time future को denote कर रहा है, क्योंकि about to come का मतलब future time, future में यह घटित होने वाली है, और तीसरा example, the sun rises in the east, sun rises in the east में, rises जो है वो present tense में है, भीवान फॉर्म है, लेकिन यह universal truth है, और universal truth जो है वो it will never change, यह कभी बदलता नहीं है, so here it is a universal truth and it stands for all three times, past, present and future, इसलिए इसका जो time है, यह fix नहीं है, यह present को भी बता सकता है, past को भी बता सकता है, future को भी बता सकता है, it's clear, now kinds of tenses, there are three kinds of tenses, तीन प्रकार का tense होते हैं, आप सब जानते हैं, present, past and future, examples देखते हैं, I walk to the walk, present tense, walk से प्रता चल रहा है, भीवान है present tense, I walked to the walk, I walked to walk, यह past tense है, क्योंकि walked जो है, वो भीटू है, I will walk to walk, will walk जो है, यह future बता रहा है, कि तो shall और will जब भी आए, तो आप समझ लीजिए को future है, the verbs do not just express actions, यहां जो तीन भर्ब अंडरलाइन किया हुआ है, walk, walked, और will walk, यह सिर्प action नहीं बता रहा है, they can also express a state of being, काम की होनी की जो स्थिती है, उसको बता रहा है, examples देखो, clear होगा, I was happy, मैं खुश था, past tense, क्योंकि was past tense में है, I am happy, am जो है, वो present tense के लिए बता रहा है, मैं खुश हूँ, यह present को बता रहा है, but I will be happy, मैं खुश हूँगा, यह future को बता रहा है, तो यह state कैसी समझ में आ रहा है, देखो, different forms of the verbs, simple और indefinite present, पहला जो form है, simple form है, उसको simple भी कहते हैं, indefinite भी कहते हैं present में, यह पे subject ही singular, अगर subject singular है, तो इसका जो form होगा, वो subject S plus V1 plus S और ES plus O, subject, अगर singular है, और उसके साथ V1 तो लगना ही है, चुकि simple में V1 ही लगता है, S और ES इसलिए आया, क्योंकि third person singular number, third person singular number जो है, वो S, ES लेता है, इसलिए V1 के साथ S और ES लगाए जाता है, और object उसके साथ आएगा, जैसे राजू, सेल्स, केक्स, दूसरा example, if the subject is plural, अगर subject plural है, तो इसका form हो जाएगा, subject plus V1 plus object, इसमें किसी भी प्रकार का, ES, ES या कोई change हम नहीं करने वाले हैं, example, children perform on the stage, बच्चे मंच पर perform कर रहे हैं, या करते हैं, तो perform जो है, इसमें देखो, कोई change नहीं आया, क्योंकि ये plural भाव form है, uses में आते हैं, to express habitual action, पहला है, habitual action, habitual action का मतलब होता है, ऐसा काम, जो हमाएं रोज करने की आदत है, habit से habitual बना है, example देखो, I take butter milk after lunch every day, मैं प्रति दिन, lunch के बाद butter milk लेता हूँ, ये every day जो है, every day time reference है, ये refer कर रहा है, कि ये present है, ठीक है, लेकिन ये, साथ साथ ये भी बताता है, कि ये मेरी आदत है, कि रोज lunch के बाद butter milk हम लेते हैं, कि ये habitual action हो गया, यहाँ जो भव आया, take, ये present indefinite का, या simple present का आया, exercise number two, to express universal truth, universal truth यानि जो चिरंतन सक्थ है, हर जगा, हर देश में सक्थ है, उसको कहते हो बदलने वाला नहीं है, जैसे water is the life line of living things, water जो है, वो किसी भी सजी पदार्थ के लिए क्या होता है, जीवन रेखा होता है, पानी के बिना, कोई भी जीव जिन्दा नहीं रहता है, इसमें, present का tense है, और ये present ही रहने वाला है, ये universal truth है, ये कभी बदलने वाला नहीं है, यहाँ पर भी हम लोग, simple present का यूज किये, question, point number three, to express an action taking place in the immediate present, तुरंत, बरतमान में तुरंत, घटित होने वाला जो घटना है, उसको हम लोग present में लेते हैं, जैसे, the pickup van is arriving within five minutes, pickup van जो है, वो पाँच मिनट के अंदर आने वाला है, तो जो five minutes है, ये immediate present है, बरतमान में तुरंत, इसके लिए हम लोग जो pickup van is arriving, ये continuous में ले रहे हैं, ये ततकाल होने वाली बरतमान की घटना है, fourth, to indicate the present appropriate, चवथा जो use है, fourth, वो बरतमान के period को denote कर रहा है, बरतमान समय के अबधी को, Simran is teaching in DAV public school, Simran DAV public school में पढ़ा रही है, ये अभी के period में, बरतमान period में भी पढ़ाने का काम जारी है, इसलिए यहाँ पर ये present का काम हम लोग किये हैं, अब पाँच नंबर में to express a future fixed action, पाँचवा नंबर जो है, ये future का action है, लेकिन fixed action है, मतलब पाले से निर्धारी था है, इसमें कोई changes होने वाला नहीं है, ऐसे कामों के लिए, हम future का use ना करते हुए, present simple use कर सकते हैं, जैसे the national news telecast at 7 in the evening, राष्टिय समाचार जो है, वो 7 बजे शाम को प्रशारित होता है, 7 बजे शाम को ये refer कर रहा है future का, लेकिन घटना जो है वो present का है, तो एक तरफ tense जो है, वो present बताया, लेकिन घटना जो है, वो future के आने वाले fixed plan है, जो कि 7 बजे निर्धारित है, तो 7 बजे ये निर्चा सुनने को मिलेगा आप, ठीक है, तो ये था present, simple present का uses, अब हम लोग आते हैं, present continuous, the present continuous is mainly used to express, the idea that something is happening at the moment of speaking, present continuous tense जो है, ये एक विचार देता है, एक धारणा देती है, express करता है कि कुछ घटना, जिस समय वक्ता बात को कह रहे हैं, जिससे अभी आप को कह रहे हैं, तो अभी जो घटना हो रही है, वो उसी समय हो रही है, जिस समय at the time of speaking, उसी समय वो घटना भी घट रही है, the present continuous also describes activities generally in progress, present continuous actually उस तरह की घटनाओं को बताता है, जो अभी जारी है, in progress का मतलब जारी है, so if subject is singular, अगर subject singular है, तो उसका form को आप ध्यान रहो, subject plus am is are, plus v1, plus ing, v1 के साथ है, ing लेगा, जिसको हम लोग before कहते हैं, तो साथ में object लगेगा, जैसे he is drinking milk, he के साथ is लगा, drink के साथ ing लगा के drinking कर दिये, if the subject is plural, अगर subject plural है, तो उसका जो form हो जाएगा, वो subject के साथ, is am को हटा देंगे, are लग जाए, v1 plus ing, plus object, example, children are drinking milk, children यह plural हो गया, तो भौब जो है, वो भी plural हो गया, are, singular subject के साथ singular verb, plural subject के साथ plural verb, इसका uses में आते है, first uses, for an action is going at the time of speaking, जिस समय आप बात को कह रहे हैं, या वक्ता जिस समय कह रहे हैं, ठीक, उसी समय घटना भी क्या हो रही है, घट रही है, जारी है, my father is watching a movie, जब ऐसा हम कहते हैं, कि मेरे पिता जी एक movie देख रहे हैं, तो जिस समय हम कह रहे हैं न, उसी समय पिता जी movie देख भी रहे हैं, यह हो गया at the time of speaking, to work about activities happening in the near future, especially for planned future actions, दूसरा example, दूसरा uses क्या है, कि ऐसे activities, जो निकट भविष्च में, near future मने निकट भविष्च, जादा future मेंने, नजदीक के future में होने वाला, और planned है, मतलब पहले से यह program fixed है, इसके लिए हम लोग future tense का use न करके, हम लोग present continuous का use करते हैं, जैसे, शुषान is coming for dinner tomorrow, शुषान कल dinner के लिए आ रहे हैं, यह कल जो है, यह future हो गया, लेकिन यह चुकि fixed है, कि कल उसका dinner में आना तय है, planned है, इसलिए हम लोग is coming देके, continuous में इसको बनाए हैं, usage number three, with always, forever, constantly to describe the emphasis, a series of repeated actions to express annoyance, तीसरा है, कि always, forever, या constantly जैसे word, कभी-कभी sentence में आते हैं, और यह describe करते हैं, emphasize करते हैं, यह series of repeated actions, ऐसे काम जो बार-बार repeat होता है, और इस repeat होने के कारण, आपके मन में किसी ना किसी प्रकार का एक नाराजगी होती है, annoyance, इसको हम लोग व्यक्त करते हैं, present continuous strength से, जैसे एक example, you are always interrupting me, when I am talking, मैं जब भी बोलता हूँ, आप हमेशा मुझे टोकते रहते हैं, तो मेरे बोलने के समय, आप हमेशा टोकते हैं, यह एक तरह से आपकी आदत हो गई है, always लगा यहां, और यह आदत जो है, आपकी यह जो आदत है, यह आदत कहीं न कहीं मुझे क्या करती है, नाराजगी जाहिर करवाती है, या मैं नाराज होता हूँ इसके लिए, क्योंकि आप इससे हमेशा डिस्टर्ट करते हैं, तो आज के इस पार्ट में, फर्स्ट पार्ट में हम लोग इतना ही पड़ें, दो टेन्स का उज़ेज पड़ें, रिमेनिंग पोर्शन हम लोग जो है, वो नेक्स्ट पार्ट में हम लोग स्टार्ट करेंगे, इसके पहले कि हम आज इस क्लास को ओवर करें, आपसे एक request है कि आप पूरे वीडियो को बिना skip किए देखिए समझिए पसंद आए तो like बटन को दबाईए अपने दोस्तों में अपने friend circle में इसको share कर दीजिए इस channel को सबसे पहले आप subscribe कर दीजिए क्योंकि आप अगर subscribe करते हैं तो नए ने वीडियो का जो notification है बेल आइकोन को भी दबादीजिए तो सबसे पहले आपको पास पहुच जाएगा और आप description में हमारे पुराने वीडियो के link दिये हुए है उस link को भी करें आप हमारे पुराने वीडियो को देखें वो सिर्फ आप ही के लिए बना हुआ है साथ में आई बेटन में उपर link दिया हुआ इसके previous वीडियो का वो भी आप देखिए समझीए अच्छा लगे like बटन दबाईए दोस्तों में share कीजिए subscribe जरूर करें क्योंकि आपके subscribe करने से हमें encouragement मिलता है और हम और अच्छे-च्छे वीडियो आपके लिए बना सकते हैं फिल देन thank you everybody फिर हम लोग मिलेंगे next वीडियो में तब तक bye bye have a nice day